आपकी राज्यसभा सांसद swati maliwal के साथ हुई बदसलूकी का मामला अब पुलिस तक पहुंच गया है। आखिरकार आज swati maliwal ने पुलिस में केस दर्ज करवाया है और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के निजी सचिव के ऊपर कार्रवाई करने की मांग कही है। swati maliwal जब दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के आवास पर गई थी तो उनके साथ मारपीट की गई थी। मारपीट करने वाला आरोपी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का निजी सचिव बताया जा रहा है, जिसके ऊपर अब swati maliwal ने आखिरकार केस दर्ज करवा दिया है और पुलिस से कार्रवाई की सख्त मांग भी की है। इसी के साथ swati maliwal जैसे ही केस दर्ज करवाती हैं उसके बाद वो ट्वीट करती हैं और वहां वो बताती हैं कि उनके साथ जो हुआ बेहद गलत हुआ, लेकिन इस पर अब वो राजनीति नहीं चाहती हैं। वो कह रही हैं कि अभी हमें मालूम है कि चुनाव का समय है तो चुनाव पर ध्यान दिया जाए। खासकर बीजेपी को लेकर वो कहते सुनाई दी हैं कि इसको लेकर कोई भी टीका टिप्पणी या फिर राजनीति ना की जाए। आपको बताते हैं कि पूरा मामला आखिर है क्या और क्यों swati maliwal पुलिस का दरवाजा खटखटा रही है और वहां पर जाकर आज केस किसके खिलाफ उन्होंने दर्ज करवाया है। ऐसे में आपको बता दें कि तीन दिन पहले swati maliwal ने पुलिस को कहा था कि उनके साथ सीएम आवास में मारपीट की गई है। स्वाति थाने भी पहुंची थी, लेकिन वहां से बगैर शिकायत दर्ज कराए वो चली गई थी। गुरुवार को दिल्ली पुलिस की एक टीम स्वाति के घर पहुंचती है, उनका बयान दर्ज करती है। जी हाँ, पहले उनसे लगातार बातचीत की जाती है और उसके बाद बातचीत के बाद जो भी स्वाति ने बताया उसके बाद ये केस दर्ज किया गया है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के एडिशनल सीपी और additional DCP north police team के साथ स्वाति के घर पहुंचे थे। पुलिस की ये टीम करीब चार घंटे तक स्वाति के घर पर रही। उनके बयान के आधार पर अब ये केस फाइल किया गया है। हालांकि अब तक ये बात सामने नहीं आई है कि swati maliwal ने क्या शिकायत की है, लेकिन इस बीच swati maliwal ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर आकर अपनी बात रखी है और कहा है कि मेरे साथ जो भी हुआ वो बुरा हुआ था। मेरे साथ हुई घटना पर मैंने पुलिस को अपना स्टेटमेंट दिया है। मुझे आशा है कि सही कार्रवाई होगी। पिछले दिन मेरे लिए बहुत कठिन रहे। जिन लोगों ने मेरे लिए प्रार्थना की उनको मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ। उसी के साथ बीजेपी वालों से खास गुजारिश भी swati maliwal ने की है कि इस घटना पर राजनीति ना करें। आपको बता दें कि सोमवार को सांसद swati maliwal ने दिल्ली पुलिस को फोन किया था। उन्होंने शिकायत की थी कि दिल्ली के मुख्यमंत्री आवास में उनके साथ मारपीट की जा रही है। swati maliwal ने सीएम अरविंद केजरीवाल के निजी सचिव विभव कुमार पर बदसलूकी और मारपीट करने का आरोप लगाया था। हालांकि उसके बाद आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा भी था कि सीएम के निजी सचिव विभव कुमार ने बदसलूकी और मारपीट की है, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लेकिन वहीं विभव कुमार गुरुवार की सुबह अरविंद केजरीवाल के साथ घूमते नजर आए थे। आपको बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अभी जेल से बाहर हैं, वो अंतरिम जमानत पर हैं। ऐसे में लगातार वो प्रचार कर रहे हैं चुनाव को लेकर और इस बीच जो उनके पीए हैं, जो उनके निजी सचिव हैं, उनके ऊपर बदसलूकी का ये आरोप आपकी राज्यसभा सांसद swati maliwal ने लगाया है और वही जो निजी सचिव है वो सीएम के साथ घूमता नजर भी आया था। लेकिन अब जाकर आज swati maliwal ने पुलिस में केस दर्ज करवाया है और उसके बाद अब पुलिस से swati maliwal लगातार ये आग्रह कर रही हैं कि इस पर एक्शन लिया जाए, जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए। इसी के साथ ट्वीट कर स्वाति ये भी कहती हैं कि इस पर कोई भी राजनीति ना की जाए, मेरी यही गुजारिश है। अब देखना आगे ये होगा कि दिल्ली, दिल्ली पुलिस इस पर क्या कुछ एक्शन लेती है। इसके साथ साथ सीएम अरविंद केजरीवाल उस पर क्या कहते हैं, क्योंकि जो आरोपी है जिसको लेकर स्वाति ने केस दर्ज करवाया है वो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का निजी सचिव है। इसमें देखने वाली बात यह होगी कि अरविंद केजरीवाल उस पर क्या कुछ कहते हैं और वो कुछ एक्शन लेते हैं या नहीं। कोई भी खबर सामने आती है तो उसे आप तक जरूर पहुंचाएंगे। देखते रहिए First Bihar Jharkhand. धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.